ओम शांति ओम शांति आज 14 सितंबर 2014 दिन शनिवार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीथे मीथे बाप दादा के मधूर महवाक्यों को मीथे बच्चे बाप की श्रीमत पर चलकर अपना श्रिंगार करो पर चिंतन से अपना श्रिंगार मत बिगाड़ो टाइंव वेस्ट ना करो प्रश्न तुम बच्चे बाप से भी दिखे जादू करो कैसे, उत्तर यहां बैठे बैठे तुम इन लक्षमी नारायन जैसा अपना श्रिंगार कर रहे हो यहां बैठे अपने आपको चेंज कर रहे हो यह भी जादुगरी है सिर्फ अल्फ को याद करने से तुम्हारा श्रिंगार हो जाता है कोई हात्माँ चलाने की भी बात नहीं, सिर्फ विचार की बात है योग से तुम साफ, स्वच और शोभनिक बन जाते हो तुम्हारी आत्मा और शरीर कंचन बन जाता है, यह भी कमाल है न ओम शंति रुहानी जादुगर बैठ रुहानी बच्चों को जो बाप से भी तीखे जादुगर है, उन्हों को समझाते है तुम यहाँ क्या कर रहे हो, यहाँ बैठे बैठे कोई चुर्पूर नहीं बाप अत्वा साजन, सजनियों को युकते बता रहे है साजन कहते हैं, यहाँ बैठे तुम क्या करते हो अपने को तुम ऐसे लक्षमी नारायन मिसल श्रिंगार रहे हो कोई समझेंगे तुम यहाँ सब बैठे हो, फिर नंबर बार पुर्शाथ अनुसार तो हो ही न बाप कहते हैं, ऐसे श्रिंगारे हुए बनना है तुम्हारी एम अबजेक्ट ही है भवश्य अमर पुरी के लिए यहाँ बैठे हुए तुम क्या कर रहे हो पैराडायस के श्रिंगार के लिए पुर्शाथ कर रहे हो इसको क्या कहेंगे यहाँ बैठे हुए अपने को चेंज कर रहे हो उठते बैठते चलते बाप ने एक मन मनाभव की चाबी दे दी है बस एक के सिवाए इसके और कोई भी फालतु बातें सुन सुना कर टाइम वेस्ट मत करो तुम अपने ही श्रिंगार में लगे रहो दूसरा करता है वा नहीं इसमें तुम्हारा क्या जाता है तुम अपने पुर्शार्थ में रहो कितनी समझ की बाते हैं कोई नया सुनेगा तो जरूर वंडर खाएगा तुम्हारे में कोई तो अपना श्रिंगार कर रहे हैं कोई तो और ही विगाड रहे हैं पर चिंतनाधी में टाइम वेस्ट करते रहते हैं बाप बच्चों को समझाते हैं तुम सिर्फ अपने को देखो कि हम क्या कर रहे हैं वो छोटी युकती बताई है बस एक ही अक्षर है मन मना भव तुम यहां बैठे हो परंतु बुद्धी में है कि सारे स्रिष्टी का चक्र कैसे फिरता है अभी फिर से हम विश्व का कर रहे हैं तुम कितने पदमा पदम भागे शाली हो यहां बैठे बैठे तुम कितना कारे करते हो कोई हात पाउं तो चलाने की बात ही नहीं सिर्फ विचार की बात है तुम कहेंगे हम यहां बैठे उंचते उंच विश्व का शिंगार कर रहे हैं मन मना भव का मंत्र कितना उच्छ है इस योग से ही तुम्हारे पाप भस्म होते जाएंगे और तुम साफ बनते बनते फिर कितने शोबनिक हो जाएंगे अभी आत्मा पतित है तो शरीर की भी हालत देखो क्या हो गई है अब तुम्हारी आत्मा और काया कंचन बन जाएगी यह कमाल है न तो ऐसा अपन अपना श्रिंगार करना है, दैवी कुन भी धारन करने हैं, बाप सभी को एक ही रास्ता बताते हैं, अल्फ बे, सिर्फ अल्फ की बात है, बाप को याद करते रहो, तो तुम्हारा श्रिंगार सारा बदल जाएगा, बाप से भी तुम बड़े जादू करो, तुमको युक्ति बताते हैं कि ऐसा करने से तुम्हारा श्रिंगार बन जाएगा, अपना श्रिंगार ना करने से तुम मुफ्त अपने को नुकसान पहुचाते हो, इतना तो समझते हो, हम बक्ती मार्ग में क्या क्या करते थे, सारा श अक्षर से बाप की याद से तुम्हारा श्रिंगार होता है बच्चों को कितना अच्छी रीती समझा कर फ्रेश करते हैं यहां बैठे तुम क्या करते हो याद की यात्रा में बैठे हो अगर कोई का खयाल और और तरफ होगा तो श्रिंगार थोड़ी ही होगा तुम श्रिंगारे हो तो फिर औरों को भी रास्ता बताना है बाप आते ही है ऐसा श्रिंगार बनाने कमाल शिबाबा आपकी आप हमारा कितना श्रिंगार करते हो उठते बैठते चलते हमको अपना श्रिंगार करना है कोई तो अपना श्रिंगार कर फिर दूसरों का भी करते हैं, कोई तो अपना भी श्रिंगार नहीं करते, तो दूसरे का भी श्रिंगार बिकारते रहते हैं, फालतु बाते सुना कर उनकी अवस्था को भी नीचे गिरा देते हैं, खुद भी श्रिंगार से रह जाते हैं, तो दूसरे को भी रहा देते हैं तो अच्छी रीती सोच विचार करो बाबा कैसे कैसे युक्ति बताते हैं भक्ति मार्ग के शास्त्र पढ़ने से युक्तिया नहीं आती हैं शास्त्र तो हैं भक्ति मार्ग के तुम को कहते हैं तुम क्यों शास्त्रों को नहीं मानते हो बोलो हम तो सब मानते हैं, आदा कल्प बक्ती की है, शासर पढ़ते हैं, तो कौन नहीं मानेंगे, रात और दिन होते हैं, तो जरूर दोनों को मानेंगे न, यह है बेहत का दिन और रात, बाप कहते हैं मीठे बच्चों, तुम अपना श्रिंगार करो, टाइम वेस्ट मत करो, टाइम बहुत थोड़ा है, तुमारी बड़ी विशाल बुद्धी चाहिए, आपस में बहुत प्रेम होना चाहिए, टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि तुमारा टाइम तो बहुत वेलुएबल है, कौडी से हीरे जैसा तुम बनते हो, मुफ्त में इतना थोड़े ही सु श्रिंगार वाले, तब तो उन्हों के ही चित्र हैं, जिनको बहुत पूजते रहते हैं, चितना बड़ा आदमी होगा, उतना बड़ा मंदिर बनाएंगे, बड़ा श्रिंगार करेंगे, आगे तो देवताओं के चित्र पर हीरे का हार पहनाते थे, बाबा को तो अनुभव है ना, बाबा ने खुद हीरे का हार बनाया था लक्षमी नारायन के लिए, वास्तव में तो उन्हों जैसी यहां पहरवाइस कोई बना न सके, अभी तुम बना रहे हो, नंबर वार पुरशार्थ अनुसार, तो बाब समझाते हैं बच्चे, टाइम वेस्ट ना अपना करो ना ओरों का करो, बाब युकती बहुत सहज बताते हैं, मुझे याद करो तो पाप मिट जाएं, याद बगर इतना श्रिंगार हो ना सके, तुम यह बनने वाले हो ना, दैवी स्वभाव धारन करना है, इसमें कहने की भी दरकार नहीं, परंतु पत्थर बुद्धी होने का पड़ता है, एक सेकंड की बात है, बाब कहते हैं, मीठे मीठे बच्चो, तुमने अपने बाब को भूलने से कितना श्रिंगार बिगार दिया है, बाब तो कहते हैं, चलते फिर ते श्रिंगार करते रहो, परंतु माया भी कम नहीं है, कोई-कोई लिखते हैं, बाबा, का राज्य है, जैसे इस रात और दिन में फर्क नहीं हो सकता, यह फिर है बेहद की रात और दिन, इन में एक सेकंड का भी फर्क नहीं हो सकता, अभी तुम बच्चे नंबर वार पुर्शार्थ अनुसार ऐसा श्रिंगार कर रहे हो, बाब कहते हैं, चक्र वरती राजा बन यहां आते ही हो तुम अपने कोश रिंगारने, रिफ्रेश होने, बाब पढ़ाते तो सबको एक ही जैसा है, यहां बाबा पास आते हैं, नई नई पॉइंट से सम्मुख सुनने, फिर घर में जाते हैं, तो जो कुछ सुना है, वह बाहर निकल जाता है, यहां से बाहर निक तो खटमल फिरते रहते हैं, एक दो का खून करते पीते रहते हैं, तो बाब बच्चों को समझाते हैं, यह तुमारा टाइम मोस्ट वैल्यूएबल है, इसको तुम वेस्ट मत करो, अपने को शरिंगारने की बहुत युक्तिया मिली है, मैं सब का उध्धार करने आता हूँ मैं आया हूँ, तुमको विश्व की बादिशाही देने, तो अब मुझे याद करो, टाइम वेस्ट मत करो, काम काज करते भी बाप को याद करते रहो, इतनी धेर सब आतमाय आशिक हैं, एक परमपिता परमातमा माशूक की, वेस्ब जिसमानी कताया दितो, तुम बहुत सु अब आप कहते हैं, वेस्ब भूल जाओ, वक्ति मार्ग में तुमने मुझे याद किया, और वाइधा भी किया है, हम आपके ही बनेंगे, ठेर के ठेर आशिकों का एक माशूक, वक्ति मार्ग में कहते हैं, ब्रह्म में लीन होंगे, ये सब हैं, फाल्तु बातें, एक भी मौक्ष को नहीं बासकता है, ये तो अनादी ड्रामा है, इतने सब एक्टर्स हैं, इसमें जरा भी फर्क नहीं हो सकता है, बाप कहते हैं, सिर्फ एक अल्फ को याद करो, तो तुम्हारा यह श्रिंगार हो जाएगा, अभी तुम यह बन रहे हो, स्मरती में आता है, अनेक बार हमने श्रिंगार किया है, कल्प कल्प बाबा आप आएंगे, हम आपसे ही सुनेंगे, कितनी गुहे गुहे पॉइंट्स हैं, बाबा ने युक्ति बहुत अच्छी बताई है, वारी जाओं ऐसे बाप पर, आशिक माशूक भी सब एक जैसे नहीं होते, यह तो सभी आत् घुमो, फिरो, नौकरी करो, अपना श्रिंगार करते रहो, आत्माएं सब एक माशूक की आशिक हैं, बस उनको ही याद करते रहो, कोई-कोई बच्चे कहते हैं, हम तो 24 घंटे याद करते रहते हैं, परंतु सदेव तो कोई कर नहीं सकते, बहुत में बहुत दो अढ़ाई घंटे करते हैं, जास्ती अगर लिखें, तो बाबा मानता नहीं, दूसरे को समरती दिलाते नहीं, तो कैसे समझें, तुम याद करते हो, क्या कोई डिफिकल्ट बात है, कोई इसमें खर्चा है, कुछ भी नहीं, बस बाबा को याद करते रहो, तो तुम्हारे पाप कर भी गुण भी धारन करने हैं, पतित कोई शांती धाम वा सुख धाम में जाना सके, बाब बच्चों को कहते हैं, अपने को आत्मा भाई भाई समझो, 84 जन्मों का पाट अभी पूरा होता है, ये पुराना चोला छोड़ने का है, ड्रामा देखो कैसा बना हुआ है, तुम ज जानते हो नंबर वार पुर्शार्त अनुसार, दुनिया में तो कोई कुछ भी नहीं समझते, हर एक अपने से पूछे कि हम बाप की मत पर चलते हैं, चलेंगे तो श्रिंगार भी अच्छा होगा, एक दो को उल्टी बातें सुना कर, अथवा सुनकर अपना श्रिंगार भी बिकार देते हैं, तो दूसरे का भी बिकार देते हैं, बच्छों को तो इसी दून में लगा रहना है कि हम ऐसे श्रिंगार धारी कैसे बने, बाकी तो जो कुछ है वह ठीक है, सिर्फ पेट के लिए रोटी आराम से मिले, वास्तव में पेट जास्ती नहीं खाता, बल तुम दो को याद दिलाओ, शिबाबा याद है, वर्सा याद है, विश्व की बादशाही का श्रिंगार याद है, विचार करो, यहां बैठे बैठे तुमारी क्या कमाई है, इस कमाई से अपार सुख मिलना है, सिर्फ याद की यातरा से, और कोई तकलीफ नहीं, बगती मार्ग म उने मनुशे कितने धक्के खाते हैं, अभी बाप आए हैं श्रिंगार ने, तो अपना अच्छी रीती खयाल करो, भूलो मत, माया भूला देती है, फिर टाइम बहुत वेस्ट करते हैं, तुम्हारा तो यह बहुत वेल्यूइबल टाइम है, पढ़ाई की मैनत से मनुशे क्या से क्या बन जाते हैं, बाबा तुमको और कोई तकलिफ नहीं देते हैं, सिर्फ कहते हैं, मुझे याद करो, कोई भी किताब आदे उठाने की दरकार नहीं, बाबा कोई किताब उठाता है क्या, बाप कहते हैं, मैं आकर इस प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा एडॉप्ट कर इसलिए उनको मातपिता कहा जाता है, ये भी तुम जानते हो, बाप का आना बड़ा एक्यूरेट है, एक्यूरेट टाइम पर आते हैं, एक्यूरेट टाइम पर जाएंगे, दुनिया की बदली तो हो नहीं है, अभी बाप तुम बच्चों को कितनी अकल देते हैं, बाप की मत पर चलना है, स्टूडेंट जो पढ़ते हैं, वही बुद्धी में चलना है, तुम भी यह संसकार ले जाते हो, जैसे बाप में संसकार हैं, वैसे तुमारी आत्मा में भी यह संसकार भरते हैं, फिर जब यहां आएंगे, तो वही पार्ट रिपीट होगा, नंबर वार पूर्शार्ट अनुसार आएंगे, अपने दिल से पूछो कितना पूर्शार्ट किया है, अपने को श्रिंगारने का, टाइम कहां वेस्ट तो नहीं किया है, बाप सावधान करते हैं, वहयात बातों में कहां भी टाइम ना गमाओ, बाप की श्रीमत याद रखो, मनुष्य मत पर ना चलो, तुमको यह पता थोड़े ही था कि हम पुरानी दुनिया में हैं, बाप ने बताया है कि तुम क्या थे, इस पुरानी दुनिया में कितने अपार दुख हैं, यह भी ड्रामा अनुसार पार्ट मिला हुआ है, ड्रामा अनुसार अनेका नेक विखन भी पढ़ते हैं बाप समझाते हैं बच्चे ये ग्यान और भक्ति का खेल है वंडर्फुल ड्रामा है इतनी चोटी आत्मा में सारा पार्ट अविनाशी भरा हुआ है जो बजाती ही रहती है अच्छा मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते धारना के लिए मुख्य सर दूसरी सब बातों को छोड़ इसी धुन में रहना है कि हम लक्ष्मी नारा पुल्टी बातें सुनकर वासुनाकर श्रिंगार बिगाड़ते तो नहीं है। आपस में प्रेम से रहते हैं। अपना वेल्यूइबल टाइम कहीं पर वेस्ट तो नहीं करते हैं। कि वर्दान को विस्तार में समझेंगे। व्यर्थ संकल्प उत्पन होने के कारण मुखे दो कारण हैं। पहला है अभिमान और दूसरा है अपमान। मेरे को कम क्यों। मेरा भी ये पद होना चाहिए। मेरे को भी आगे करना चाहिए। तो इसमें या तो अपना अपमान समझ करना यही व्यर्त संकल्पों का कारण है इस कारण को जानकर निवारन करना ही समाधान स्वरूप बनना है स्लोगन साइलेंस की शक्ति द्वारा स्वीट ओम की आत्रा करना बहुत सहज है साइलेंस की शक्ति द्वारा स्वीट ओम की आत्रा करना बहुत सहज है ओम शंति